दोस्तों, आज का ifactner के लर्निंग video tutorial में हम English के वर्ड यह के meaning को समझेंगे और देखेंगे कि हम यह को किस किस सेंस में किस तरह English में यूज़ करते हैं। इस पर्पज़ के लिए हम English में सेंटेंसेस भी बनाएंगे और उनकी translation को समझेंगे। tutorial कंसंट्रेशन से देखें क्योंकि आखिर में है एक exercise. तो शुरू करते हैं जी अपना आज का ifactner का लर्निंग video tutorial. दोस्तों, यह का meaning होता है हाँ का, जी हाँ जिसे हम कहते हैं, लेकिन और ये यस की इनफॉर्मल फॉर्म है। आप जब भी कोई मीटिंग में हो, फॉर्मल आप कोई बातचीत कर रहे हो, टेक्स्ट मैसेज कर रहे हो, व्हाट्सएप पे आप हो, तो आप यह को यूज़ नहीं करेंगे बल्कि आप यस को यूज़ करेंगे। और यह जो है आप अगर अपने दोस्तों के साथ हैं, चैट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो आप इनफॉर्मल इन्वायरमेंट्स में कैजुअली यह को यूज़ कर सकते हैं। अब यह को जो है हम डिफरेंट फॉर्म्स में यूज़ कर सकते हैं। मतलब जिस तरह यह का मतलब है हाँ, और हाँ को आपको पता है कि हम अफर्मेटिव रिस्पॉन्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जिस तरह कोई हमसे पूछता है कि क्या मैं ठीक हूँ, क्या मैं सही कह रहा हूँ, एम आई करेक्ट, तो आप कहेंगे यह you are right. तो ये आप उसको अफर्मेटिव रिस्पॉन्स दे रहे हैं, जी हाँ हाँ आप ठीक कह रहे हैं। इसी तरह यह जब आप किसी किसी के साथ किसी बात से मुत्तफिक हो रहे हों, एग्री हो रहे हों, तब भी हम यह को यूज़ करते हैं। जिस तरह मैं कहता हूँ यार द वेदर इज़ ब्यूटीफुल, तो आगे से आप जवाब दे सकते हैं ये I agree with you, यानी कि मैं कोई भी चीज़ करता हूँ और आप कहते हैं कि हाँ मैं आपके साथ एग्री करता हूँ, तो उस सेंस में भी हम यह को यूज़ करेंगे। यह I agree with you, जी हाँ मैं आपके साथ मुत्तफिक हूँ, मैं आपसे एग्री करता हूँ। इसी तरह यह को हम एक्नॉलेजमेंट, किसी चीज़ को एक्नॉलेज करने के लिए भी आप यूज़ करते हैं। जिस तरह मैं कहता हूँ यार we will go out for dinner tomorrow, तो आगे से आप रिस्पॉन्स कर सकते हैं एक्नॉलेज करने का या श्योर। या मैं कहता हूँ can we can we go out for dinner tomorrow, मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, तो आप उसको कहेंगे या श्योर, हाँ जी बिल्कुल।
और यह को हम कंफर्मेशन के लिए भी यूज़ करते हैं, जिससे मैं आपसे पूछता हूँ कि did you get me, are you getting me, कि क्या आपको मेरी बात समझ आ रही है। तो आप उसको मतलब, या मैं आपसे पूछता हूँ कि यार कल जो मैंने तुम्हें कहा था कि उसको कॉल करनी है, तुमने की, तो आप उसे कंफर्म करेंगे हाँ जी। जैसे हम बॉस पूछते हैं सेक्रेटरी से कि मैंने तुम्हें कहा था कि कल तुम उसको कॉल करना, आपने की, तो आगे से सेक्रेटरी जवाब देती है ये, मतलब इनफॉर्मली, वैसे तो उसे यस कहना चाहिए लेकिन यहाँ पे वो कह देगी ये I called him. अपने दोस्त से मैं पूछता हूँ कि क्या तुमने उससे कॉल की, did you call him या did you call her, तो आगे से वो कहता है ये I called her. तो देखिए यहाँ पे हमने यह को कंफर्मेशन के लिए यूज़ किया है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको English के वर्ड यह के डिफरेंट मीनिंग समझ आ गए होंगे। टाइम हुआ है एक्सरसाइज का। तो एक्सरसाइज के लिए आपने English के वर्ड यह को यूज़ करते हुए English में एक छोटा सा सेंटेंस बनाना है, उसे कमेंट्स बॉक्स में पोस्ट कर देना है। अगर उस सेंटेंस में कोई गलती हुई तो हम में से कोई पॉइंट आउट कर देगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें, वीडियो को शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल की सपोर्ट के लिए और नई नई नोटिफिकेशंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलेंगे ifactner की नेक्स्ट video tutorial में। Until then, take care, keep learning, keep enjoying. Good day.